मेरे नाम है असन मगल और मैं हम फाउंदर और सीए ओफ निशेमन टेर्डर्स आज की इस फीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको आर्टकार सौफ़ेर इंस्टॉल करने के बाद रेट सार कटिंग प्लॉटर चलाना है तो आप किस तरहां चला सकते हैं मेरे बहुत सारी कस्टमर्स जो हम से प्लॉटर्स लेकर गए हैं उनको हमने ये वीडियो जो है वो प्राइविट सेंट की थी तो मेरे से बहुत सारे जो वीवर्स और बहुत सारे जो कस्टमर्स है वो पूछते थे क्यों हम ये वीडियो यूट्व पे अपलॉड नहीं कर रह सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपके पास दो CD's होंगी एक CD A और एक CD B आपने CD A जो है वो अपने सिस्टम में इंस्टाल कर लेनी है और CD B जो है वो अपने सिस्टम में इंस्टाल नहीं करनी जी हाँ बिल्कुल आपने CD A इंस्टाल करनी है और जैसे ही CDA install हो जाए उसके बाद आपने CDA को जो है वो अपने system से निकाल लेना है उसके बाद आपने CDB जो है वो अपने system में लगानी है और CDB लगाने के बाद आपने थोड़ी देर wait करना है जैसे ही CD detect हो जाए और उसके बाद आपने artcut की एप्लिकेशन है जो रन हो जाएगा तो आये देखते हैं करना हमें artcut की आप्लिकेशन रन होने के बाद क्या क्या करना है तो विपर जैसा कि आप देख सकते हैं सबसे पहले हमें यहां पर रन करना है art cut software मैं इस पर डवर क्लिक करूंगा तो यह देखिए यह एक welcome का dialogue box आ गया है यहाँ पर यह देखिए जो width है आपने देखनी है कि आपकी कितनी है यहाँ पर normally जो width है वो 8 inches के करीब होती है जब भी आप first time जो plotter का software install करते हैं यहाँ पर जो width है वो कम होती है तो इस width को आपने 100-100 कर देना है तो इसके बाद आपने यहाँ पर create पर क्लिक करना है और create पर क्लिक करने के बाद आप यह देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास art cut software जो है वो ओपन हो चुका है और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊ हूँ यहाँ पर यह cut upload लिका हूँ है मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और उसके बाद मैं device पर क्लिक करूंगा तो यह window मेरे पास appear हो रही है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह normally विंडो जो है आपके पास appear होगा यानि यह dialogue box जो है यह normally आपके पास appear होता है तो यहाँ पर मेरे पास red cell जो है वो आ चुका है और यहाँ पर यह देखिए red cell hpgl मेरे पास जो हो रहा है जो कि मेरे पास यहाँ पर add भी है क्योंकि already मेरे पास जो है वो install है यह software भी और settings भी तो मैं इसको यहाँ से एक दफ़रा delete करता हूँ और यहाँ पर जो है दुबारा मैं इसको भी delete करता हूँ तो के confusion ना हूँ तो यहाँ पर यह देखिए यह मैं red cell hpgl जो है इसको यहाँ से मैं add पर click करूँगा यहाँ पर मैं इसको add कर लूँगा add करने के बाद मैं इस dialogue box को close कर दूँगा यहां से और उसके बाद मैं यहां पर setup में जाओंगा setup में जाने के बाद मैं parameters में जाओंगा और यहां पर यह देखे यह baud rate है और यहां पर यह दोर चीज़ें आप इसे गोर से देख लीजिए यह sequential control और बाद रेट है यहां पर यह जो है यह बाद रेट नॉर्मली जो हम red cell cutting plotter यूज़ करते हैं उसका बाद रेट जो होता है वो 9600 होता है तो यहां से यह already जो setting है वो इसी की वह भी है तो यहां पर मैं 9600 कर दूँगा और इसका जो sequential control है यह होता है RTS और CTS ठीक है तो यहां पर डबल चेक हो या उपर वला चेक हो नीचे वला अंचेक हो तो आप जो है इसको सिर्फ RTS CTS को चेक कर दीजएगा और इन दोनों को आपने अंचेक कर दाना है खास और पर जब आप red cell cutting plotter इस्तमाल कर रहे हैं तो इन दोनों को आपने अंचेक करना है जस्ट इसको कॉम 1 का होना जरूरी है जैसे कि यहां पर देखिए मेरे पास कॉम 3 भी है क्योंकि इसको मैंने जो है वो USB केवल पर भी चला हुआ है यह जो setting है यह कॉम पोर्ट की है यानि कि जो serial port भी हम उसे कहते हैं communication port भी हम उसे कहते हैं यह उसकी जो है settings है कॉम 1 जो है वो उसकी setting है औ तो कॉम 1 पर मैं इस पर click करूंगा और click करने के बाद जब मैं यहां पर test करूंगा तो यहां पर test करने के बाद मेरे पास जो plotter है वो चल जाएगा यानि कि छोटा सा box और बीच में एक round जो है वो create करेगा तो यानि कि मेरी जो settings है वो बिल्कुल ठीक हो गई है अगर for example आप यहां पर port जो है वो link 2 में change करते हैं और दुबारा आप फिर यहां से change करते हैं तो sometime ऐसा होता है कि जब आप setup में जाते हैं पेरामिटर्स में जाते हैं तो यह देखी जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर अभी मैंने आटे सीटेक्स जो है वो चेक किया था और यह दोनों change हो गई so that इस पर मैं अंचेक दुबारा करूंगा okay करूंगा chain पे click करूंगा बंद करूंगा और test पे click करूंगा तो यह easily जो है मेरा cutting plotter चल जाएगा उसके बाद जो है आपकी जो भी EPS की file आप coral drawer से import कर रहे हैं उसको आप easily जहां पे चला सकते हैं सब्सक्राइब आपको बताया है कि आपकी सब्सक्राइब कर सकते हैं red cell cutting plotter के लिए तो यह सारी सेटिंग सी अगर आप यह सारी सेटिंग्स ठीक तरा follow कर लेते हैं तो आपको जो red cell का cutting plotter है वो COM port यानि के communication port पे easily जो है वो चल जाएगा आपको किसी किसम की कोई भी मुश् सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब किजिए शेयर कीजिए वीडियो अगर किसी को भी मुश्किल पेच आए अगर वीडियो हमारे YouTube चैनल में मौझूद हो तो उस फ्रेंड को या उस जो भी आपको कुछ जानने वाला है उसको जरूर सेंट कीजिएगा ताकि उसकी भी हैल्प हो सके अगर वाचिए शेमर्टेर्स YouTube चैनल से यू नेक्स वीडियो लावफेस